सो इत्तेफाक पर बेस्ड इस ज़बरदस्त और दिलचस्प मूवी में लोगों को कोई सीरियल किलर या भूत प्रेत नहीं, बल्कि उनकी खुद की गलत फहमी मारती है। Hello guys, this is Prachi और आज मैं एक बड़ी ही मज़ेदार Horror स्लैशर मूवी जिसका नाम है Tucker and Dale versus Evil को एक्सप्लेन करूंगी। तो चलिए फटाक से मूवी को स्टार्ट करते हैं। सो, दोस्तों, मूवी की स्टार्टिंग होती है एक लेडी रिपोर्टर एंड उसके कैमरामैन से, जो कि मर्डर स्पॉट पे रिपोर्टिंग करने के लिए गए हुए थे, जहां एक डरावना इंसान आकर उन्हें बड़ी ही बेरहमी से मार देता है। सो, अब सीन यहाँ से शिफ्ट होता है और तीन दिन पहले दिखाया जाता है, जहां पर कुछ कॉलेज स्टूडेंट्स अपनी गाड़ी से फॉरेस्ट में कैंप टूर के लिए जा रहे थे और जिस रास्ते से वो लोग जा रहे थे उसी रास्ते से डेल और टक्कर नाम के दो हिल बिलीज यानी कि पहाड़ी इलाकों में रहने वाले गांव के दो बंदे भी जा रहे थे, जहां वो उन्हें ओवरटेक करते हुए निकल जाते हैं और अपने ड्रीम हाउस पे जाते हैं, जिसे कि उन्होंने अपनी अपनी मेहनत की कमाई से फॉरेस्ट में खरीदा था। वो काफी ज्यादा पुराना और टूटा फूटा था, तो इसलिए वो वहाँ उसकी रिपेयरिंग के लिए आए हुए थे। सो वहीं दूसरी तरफ कॉलेज स्टूडेंट एक गैस स्टेशन पे जाके रुकते हैं, जहाँ टकर और डेल भी कोइंसिडेंटली पहुंच जाते हैं। और डेल को एलिसन काफी ज्यादा पसंद आ रही थी, लेकिन उससे बात करने के लिए उसे डर लग रहा था, क्योंकि दोस्तों वो तो गांव का छोरा था और ये लोग तो शहर से आए हुए थे। टकर हिम्मत देते हुए उसे वहाँ पे एलिसन के पास भेज देता है, जहाँ वो सारे दोस्त उसे देख के डर जाते हैं क्योंकि उसने गेटअप ही ऐसा रखा हुआ था, जहाँ वो लोग उसे अनपढ़ गवार बोलकर वहाँ से निकल जाते हैं। फिर वो लोग अपने फॉरेस्ट वाले हाउस के लिए वहाँ से निकल जाते हैं और रास्ते में उन्हें एक पुलिस मैन रोकता है, जो ये पता लगने के बाद कि उन्होंने वो हाउस खरीदा है, वो उन्हें वार्न करते हुए कहता है कि वो घर शापित है, जहाँ रहना उनके लिए खतरे से खाली नहीं है। लेकिन वो लोग उसकी बात को इग्नोर मारते हुए वहाँ से निकल जाते हैं और अपने फॉरेस्ट वाले हाउस में आ जाते हैं, जहाँ की काफी सारी अजीब गरीब चीजें रखी हुई थी। वहाँ पे कुछ पुराने न्यूज़पेपर वॉल पे लगे हुए थे, लेकिन वो लोग उसे भी अवॉइड कर देते हैं और घर को रिपेयर करने लगते हैं। वहीं कॉलेज स्टूडेंट एक लेक के पास बैठे हुए मजे कर रहे थे, जहां चैड उन्हें मेमोरियल डे मैसेकर के बारे में बताता है, जहां कई साल पहले इसी फॉरेस्ट में कैंपेन के लिए कुछ लोग आए हुए थे और उन्हें कुछ हिल बिलीज ने बड़ी ही बेरहमी से मार दिया था, जिसमें से सिर्फ एक ही लड़की सरवाइव कर पाई थी। जहां इस बात को सुनकर सब लोग बहुत ही बुरी तरह से डर जाते हैं, क्योंकि जस्ट कुछ टाइम पहले ही ये लोग दो हिल बिलीज से टकराए थे, जिसके बाद वो लेक में स्विमिंग करने के लिए जाते हैं। वहीं दूसरी तरफ टकर और डेल भी उसी लेक में फिशिंग करने के लिए आए हुए थे, जहां वो दोनों दूर से ही एलिसन को देखते हैं, जो कि लेक में जंप ही करने वाली थी कि तभी वो भी उन्हें देख लेती है और उसका पैर स्लिप हो जाता है, वो पानी में गिर जाती है। और वो लोग देखते हैं कि एलिसन काफी टाइम तक लेक से बाहर नहीं आई है, तो फिर वो लोग जाके उसे पानी से निकाल के अपनी बोट पे चढ़ाने लगते हैं, जहां एलिसन के दोस्त उन लोगों को देखकर मिसअंडरस्टैंड कर लेते हैं और वो सोचते हैं कि ये लोग एलिसन को मारने के लिए अपने साथ में लेके जा रहे हैं और वो डर कर वहाँ से भागते हुए सीधा चैट के पास आते हैं और उसे सब कुछ बताते हैं। लेकिन वो जब तक वहाँ पे पहुँचता है, वो वहाँ से गायब हो चुके थे। और यहाँ ये दोनों एलिसन को अपने फॉरेस्ट वाले हाउस में ले आते हैं और जब उसे होश आता है तो वो बहुत ही ज़्यादा डरी हुई थी। लेकिन उनसे बातचीत करने के बाद उसे समझ में आता है कि वो दोनों अच्छे लोग हैं। तो वहीं दूसरी तरफ़ वो स्टूडेंट्स अपनी दोस्त एलिसन को बचाने के लिए टकर और डेल के फॉरेस्ट हाउस पे पहुँच जाते हैं और मित को वो लोग आगे भेजते हैं। वहीं टकर चेन सॉ से पेड़ के टुकड़े को काट रहा था, जिससे कि उस पेड़ के अंदर बने हुए मधुमक्खी का छत्ता टूट जाता है और उससे मधुमक्खियां निकल के उसे काटने लगती हैं और वो चेन सॉ लेकर यहाँ वहाँ भागने लगता है। सामने से ही मित आ रहा था और जहाँ सारे स्टूडेंट्स को गलत फहमी हो जाती है और वो ये समझ लेते हैं कि टकर उन्हें वहाँ पे मारने आ रहा है और वो लोग भी यहाँ वहाँ भागने लग जाते हैं। लेकिन दोस्तों, टकर तो मधुमक्खियों से भाग रहा था। वो भागते हुए मित से आगे निकल जाता है और तब उसे समझ में आता है कि वो उसे मारने के लिए नहीं आ रहा था, बट तब तक गाइस ऑलरेडी देर हो चुकी थी, क्योंकि भागते हुए जाने अनजाने में वो एक लकड़ी के आर पार हो जाता है और पूरी तरह से मारा जाता है। जहाँ कुछ देर बाद चैड और बाकी के स्टूडेंट उसे ढूंढते हुए आते हैं और वो उसे मरा पाते हैं और वो लोग ये डिसाइड करते हैं कि अगर उन्हें अपनी जान बचानी है तो उन्हें हर हाल में इन दो हिल बिलीज को तो मारना ही होगा। और वहीं जब टकर हाउस के अंदर आकर एलिसन को उसके दोस्तों के बारे में बताता है कि वो लोग बाहर आए हुए हैं तो वो उनसे मिलने के लिए बाहर जाने लगती है, लेकिन डेल उसे आराम करने का बोलकर खुद टकर के साथ बाहर आ जाता है, जहां उन्हें देखकर चैड और सारे स्टूडेंट्स छुप जाते हैं क्योंकि उन्हें लग रहा था कि वो दोनों उन्हें मारने के लिए आए हैं और वो दोनों काफ़ी देर तक उन्हें ढूंढते हैं, लेकिन उन्हें वो लोग नहीं मिलते। तो वो लकड़ी पे लिख देते हैं कि वी गॉट योर फ्रेंड. इसे पढ़ के उनके दोस्तों को फिर से गलत फहमी हो जाती है और उन्हें ये लगता है कि इन लोगों ने एलिसन को किडनैप कर लिया है। और फिर वो लोग उस हाउस के पास में जाते हैं जहां वो लोग अपना अपना काम कर रहे थे और वहीं एलिसन भी उनकी हेल्प कर रही थी। लेकिन यहाँ पे ये लोग फिर से गलतफहमी का शिकार होते हैं और ये सोचते हैं कि ये दोनों जबरदस्ती एलिसन से उसी की कब्र को खुदवा रहे हैं। और वो सब लोग अलग अलग होकर उन पे हमला करने लग जाते हैं, जहाँ पे टॉड एक शार्प नुकीली लकड़ी के साथ डेल पर अटैक करने लगता है। लेकिन दोस्तों, डेल अपनी गलती से उस गड्ढे में गिर जाता है और जहाँ टॉड उसी लकड़ी में घुस जाता है और वो पूरी तरह से वहीं मारा जाता है। वहीं एलिसन भी डेल की वजह से बेहोश हो जाती है। और वहीं दूसरी तरफ़ माइक टकर पे भागते हुए हमला करता है और चॉपर मशीन में जाके घुस जाता है और बुरी तरह से चॉप हो जाता है, जहां टकर उसे बचाने की कोशिश करता है, लेकिन दूर खड़े उसके दोस्तों को फिर से गलतफहमी होती है, जहां वो लोग ये सोचते हैं कि टकर माइक को मार रहा है। जहां डेल आता है और इन मौतों को देखकर वो लोग बहुत ही बुरी तरह से डर जाते हैं और वहीं उन्हें वो पुलिस मैन भी याद आता है जिसने ये कहा था कि ये घर शापित है। जिसके बाद वो माइक की कटी हुई बॉडी को लेकर जा रहे होते हैं कि तभी वही पुलिसमैन वहाँ पे आ जाता है, जिसे कि चक ने इन्फॉर्म करके ये कहा था कि टकर और डेल ने उनके दोस्तों को मार दिया है।
जहां वो लोग उस पुलिस मैन को सब कुछ सच सच बताते हैं, बट वो उन पे बिल्कुल भी यकीन नहीं करता। कि तभी डेल ये कहता है कि उनकी एक दोस्त जिसका नाम एलिसन है वो उनके घर पे ही बेहोश पड़ी हुई है, वो सब कुछ जानती है। और गाइस जैसे ही पुलिसमैन अंदर जाता है एक वुड पिलर पे हाथ रखता है जो कि टूटी हुई थी और सारी कीलें बुरी तरह से उसके सर में घुस जाती हैं। सो वो जैसे तैसे करके गाड़ी तक पहुंच तो जाता है, लेकिन इससे पहले वो कुछ भी उन्हें बताता वो वहीं पे मर जाता है। और उसे देखकर वो स्टूडेंट जो उसकी गाड़ी में बैठे हुए थे वो लोग बुरी तरह से डर जाते हैं और उन्हें फिर से गलतफहमी होती है कि पुलिसमैन को भी इन दोनों ने ही मारा है। कि तभी उनका एक दोस्त गन उठाकर उन्हें शूट करने लगता है, लेकिन दोस्त उसे गन चलानी नहीं आती थी और वो खुद को ही शूट कर देता है और वहीं मारा जाता है। कि तभी चड वहाँ पे आता है, वो उसे गन लेके उन दोनों पे शूट करने लगता है, लेकिन वो दोनों हाउस में घुस जाते हैं, जहाँ वो उनके डॉग को गन पॉइंट करके Tucker को पकड़ लेता है और उसकी दो फिंगर काट कर डेल के पास भेजता है, जिसे बचाने वो जंगल में जाता है और Tucker उसे मिल जाता है। और वहीं दूसरी तरफ फेलिसन को छुड़वाने जब उसके दोस्त वहाँ पे जाते हैं, जहाँ वो उन्हें सारा सच बताते हुए ये कहती है कि Tucker और डेल अच्छे लोग हैं, लेकिन वो लोग उसकी बातों पे यकीन नहीं करते क्योंकि उन्हें ये लग रहा था कि इन दोनों के साथ में रहते रहते एलिसन को इन दोनों से हमदर्दी हो गई है। बट तभी वहाँ पे वो दोनों भी आ जाते हैं, जहाँ एलिसन उन्हें साथ में बैठकर बात करने के लिए कहती है और वो लोग ऐसा ही करते हैं। जहाँ चैड उन्हें बताता है कि मेमोरियल डे मैसेकर में लास्ट टाइम जो लड़की बची थी, जो सरवाइव कर गई थी, वो कोई और नहीं बल्कि उसकी मॉम थी। और उसकी ग्रैंड मदर ने ये बताया था कि कुछ हिलबिलीज ने उसके फादर को मार दिया था। कि तभी चैड का एक दोस्त जशन वहाँ पे आ जाता है और Tucker पर हमला करने के चक्कर में अपनी ही एक दोस्त नायोमी को मार देता है और वहाँ पर आग लग जाती है। जेसन उस आग में जलकर मर जाता है। उस हाउस में काफी ज्यादा फ्यूल रखा हुआ था और हर जगह आग लग गई थी, तो इसलिए Tucker और डेल अपने साथ में एलिसन को लेकर बाहर कूद जाते हैं, जहां बहुत बड़ा धमाका होता है, लेकिन उसमें चैड नहीं मरता और वो बाहर आता है जो कि आधा जल चुका था। वो उन्हें मारने के लिए फिर से कोशिश करता है, जहां वो लोग गाड़ी में बैठकर भागने की कोशिश करते हैं पर पेड़ से टकराने के कारण वो बेहोश हो जाते हैं। जहां होश आने पर उन्हें ये पता चलता है कि चैड एलिसन को लेकर वहां से चला गया है। वहां उनका डॉग आकर उनकी हेल्प करता है और उनको पुरानी फैक्ट्री तक ले जाता है, जहां वो देखते हैं कि चैड एलिसन को बांधकर उसके साथ जबरदस्ती करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन डेल जैसे तैसे करके एलिसन को वहां से बचा लेता है। जहां वो लोग भागकर एक रूम में छुप जाते हैं क्योंकि चैड उनकी जान का दुश्मन बना हुआ था। और वहां उन्हें एक पुराना न्यूज़पेपर मिलता है जिसमें मेमोरियल डे मैसेकर की न्यूज थी, जहां उन्हें ये पता चलता है कि चैड के फादर मैसेकर में नहीं मरे थे, बल्कि जिस हिलबिली ने उनकी मॉम का रेप किया था वो चैड के डैड ही थे, यानी कि उसकी ग्रैंड मदर ने उसे झूठी कहानी सुनाई थी। तभी चैट भी वहाँ पर गेट तोड़कर आ जाता है, जहाँ वो उसे सारा सच बताते हैं, लेकिन वो उनकी बातों का यकीन नहीं करता कि तभी डेल उस पर एक लिक्विड फेंकता है जिससे उसे एलर्जी होती है और वो विंडो से कूद जाता है, जहाँ लगता है कि वो मर गया। बाद में पुलिस वहाँ पे आती है जो कि उस मैसेकर की इन्वेस्टिगेशन कर रही थी, जहाँ वही लेडी रिपोर्टर थी जिसे हमने मूवी की स्टार्टिंग में देखा था, और वही आधा जला फेस वाला बंदा वहाँ आकर उस रिपोर्टर को मार देता है, जो कि दोस्तों कोई और नहीं बल्कि चैड ही था, यानी कि वो अभी भी जिंदा था। वहीं दूसरी तरफ Tucker को हॉस्पिटल में होश आता है, जहां डॉक्टर ने उसकी फिंगर जोड़ दी थी, लेकिन ये क्या, उसकी एक फिंगर तो किसी लड़की की लग रही है। <laughs> तो अब डेल और एडिसन फाइनली डेट पे जाते हैं और इतने ज़्यादा खून खराबे के बाद गाइस फाइनली इस मूवी का भी द एंड होता है। तो अब आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको ये एक्सप्लेनेशन और मेरा वीडियो कैसा लगा, और अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ एक छोटा सा लाइक कर दीजिएगा, और अगर नहीं लगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके रीज़न ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलेंगे एक अगली इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।